नमस्कार, इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हम इस निःशुल्क परिचर्चा को आगे बढ़ाते हैं। जैसा कि अपन पढ़ रहे थे भारतीय संसद के बारे में, अपना टॉपिक था संघीय व्यवस्थापिका। तो संघीय व्यवस्थापिका में आपने इससे पहले चार भाग पढ़ लिए हैं और अब अपन आज पांचवा भाग लेकर आए हैं, जिसमें संसद संबंधित महत्वपूर्ण जो अनुच्छेद हैं उनको एक एक करके अपन देखेंगे। तो देखिए, इससे पहले आपने 79 में पढ़ा था कि भारत की एक संसद होगी जो राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा इन तीनों से मिलकर बनेगी। इसके बाद में आपने 80 में राज्यसभा के गठन संबंधी और इक्यासी में लोकसभा के गठन संबंधी प्रोविजन पढ़ लिए थे। अब इसके साथ साथ आपने सभी दोनों सदनों का तुलनात्मक अध्ययन पूरा पढ़ लिया था और अब उन बातों को पढ़ते हैं जो दोनों सदनों के ऊपर लागू होती हैं और वो कॉमन बातें जो एक एक अनुच्छेद से अपन समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले अपन आगे बढ़ते हैं और आगे के अनुच्छेद शुरू करते हैं। यहाँ अपन सबसे पहले अनुच्छेद 82 ले रहे हैं, जिसमें परिसीमन संबंधी प्रोविजन है। तो पहली बात तो देखिए कि परिसीमन होता क्या है, ये ध्यान रखिएगा। तो परिसीमन क्या होता है इसके बारे में आपको बता दूं कि अनुच्छेद बयासी ये प्रोविजन करता है कि प्रत्येक जनगणना के बाद लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन किया जाएगा। यानी लोकसभा के जो निर्वाचन क्षेत्र हैं उनका परिसीमन करने का प्रोविजन है वो अनुच्छेद बयासी में है। ये प्रत्येक जनगणना के बाद में होता है। तो अपने यहाँ पर 10 वर्षीय जनगणना होती है हर 10 साल बाद में। तो लोकसभा अपन सब जानते हैं कि भाई प्रतिवर्ष भारत में जनसंख्या है वो काफ़ी बढ़ जाती है, तो 10 साल में जनसंख्या बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो उस जनसंख्या को अपन एडजस्ट करने के लिए क्या करते हैं, लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन करते हैं, यानी उसकी सीमाओं का अपन दोबारा सीमांकन करते हैं। क्यों? क्योंकि अपन सब जानते हैं भारतीय संविधान में एक संशोधन हुआ है जिसके अनुसार 2026 तक हम लोकसभा की सीटों में वृद्धि नहीं कर सकते। लेकिन आप सब जानते हो कि लोकसभा की सीटें तो नहीं बढ़ सकती, लेकिन भारत की जनसंख्या है वो बढ़ती जा रही है। प्रतिवर्ष एक ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है वो जनसंख्या के रूप में हमारे देश में तैयार हो जाता है। तो इस प्रकार से 10 साल में 10 ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप जितनी जनसंख्या है वो पैदा हो जाती है। तो इसको एडजस्ट करने के लिए हमें हर 10 साल बाद में लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन करने संबंधी प्रोविजन किया गया। तो देखिए अनुच्छेद बयासी है, इसके तहत अब तक लोकसभा का जो परिसीमन है क्षेत्रों का वो 4 बार हो चुका है। पहली बार हुआ था उन्नीस सौ बावन।
फिर उन्नीस सौ बासठ, फिर उन्नीस सौ बहत्तर और उसके बाद में हुआ था 2002। यानी अब तक चार परिसीमन आयोग गठित किए जा चुके हैं। सबसे लास्ट वाला जो परिसीमन आयोग है वो 2002 में गठित हुआ था और इसके अध्यक्ष बनाए गए थे कुलदीप सिंह। जी हाँ, चौथे परिसीमन आयोग के अध्यक्ष का नाम था कुलदीप सिंह। और इस परिसीमन आयोग ने वर्ष 2001 की जनगणना के अनुसार लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन किया। आप सब जानते होंगे कि भारत में सभी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र वर्तमान में एक सदस्यीय हैं, लेकिन उन्नीस सौ बावन में जो पहला लोकसभा का चुनाव हुआ था ना, उसमें निर्वाचन क्षेत्र हैं वो तीन टाइप के थे, एक सदस्यीय, दो सदस्यीय और तीन सदस्यीय, इस प्रकार से। तो दोबारा सुन लीजिए, उन्नीस सौ बावन में जो लोकसभा चुनाव हुआ था उसमें लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र हैं वो तीन टाइप के थे। एक सदस्य निर्वाचन क्षेत्र थे 314, दो सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र थे छियासी और तीन सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र था एक। यानी कहने का मतलब है एक ही लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से तीन सदस्यों का चयन होता था, यानी बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र भी थे। और 86 इलेक्शन एरिया जो हैं, कॉन्स्टिट्यूएंसी है, वो ऐसी थी जहां से दो दो एमपी चुने जाते थे और बाकी 314 ऐसी थी जिनके अंदर केवल एक व्यक्ति को चुना जाता था। लेकिन आप सब जानते हो वर्तमान में इस प्रकार के निर्वाचन क्षेत्र अब नहीं रहे हैं, सारे ही 543 लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र एक सदस्यीय हैं। तो इस प्रकार से अनुच्छेद बयासी है वो परिसीमन है, उसका प्रोविजन करता है कि हर जनगणना के बाद में लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन किया जाएगा। और आप सब जानते हो इस कार्य के लिए निर्वाचन आयोग है एक परिसीमन आयोग का गठन करता है और ये परिसीमन आयोग जो है इसी के द्वारा इन लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन किया जाता है। इसके बाद में अगली बात देखिए, कार्यकाल। तो कार्यकाल की बात अपन करते हैं। लोकसभा का कार्यकाल, राज्यसभा का कार्यकाल आप पढ़ चुके हो, तो आपको यहाँ पर बता दें कि राज्यसभा तो स्थायी सदन है, उसका कोई कार्यकाल नहीं होता है, सदस्यों का कार्यकाल होता है। लेकिन आप सब जानते हो लोकसभा का कार्यकाल होता है पाँच वर्ष। लेकिन एक बात इसमें खास है कि अगर प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री अगर सिफारिश करता है तो राष्ट्रपति लोकसभा को पाँच वर्ष से पहले भी भंग कर सकता है, यानी लोकसभा का विघटन पाँच वर्ष से पहले भी किया जा सकता है। और जहाँ तक कार्यकाल के कम या अधिक होने की बात है तो ये भी आपको बता देता हूँ, यानी पाँच साल तो निर्धारित है, लेकिन पहले भी भंग हो सकती है। लेकिन क्या लोकसभा का कार्यकाल बढ़ भी सकता है क्या? तो आपको बता दूं कि लोकसभा का कार्यकाल है वो सामान्य परिस्थिति जो होती है ना, उनमें तो भारत की संसद है ना वो कितना बढ़ा सकती है, वो भी संविधान में संशोधन करके छः माह तक बढ़ा सकती है। और आपात परिस्थितियां हैं, इमरजेंसी के समय भारत की लोकसभा का कार्यकाल है वो एक वर्ष तक, यानी पाँच की बजाय कितना कर सकते हैं, छः वर्ष कर सकते हैं। इंदिरा गांधी ने बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में लोकसभा का कार्यकाल जो है वो पाँच वर्ष से बढ़ाकर कितना कर दिया था, छः वर्ष। और विधानसभाओं का भी बढ़ाया था, उनका भी पाँच से सबका क्या कर दिया, छः कर दिया। तो इस प्रकार विशेष परिस्थितियां जो होती है ना, उनमें लोकसभा के कार्यकाल में वृद्धि भी की जा सकती है। तो इस प्रकार अपन ने दो अनुच्छेद देखे, बयासी और तिरासी। अब अगली बात करते हैं। अगली बात है चौरासी। अनुच्छेद चौरासी सांसदों की योग्यता के बारे में बात करता है, यानी सांसद बनने के लिए क्या योग्यता चाहिए। तो देखो मोटी मोटी बात है। पहली बात है भारत का तो नागरिक होना चाहिए, भारत का नागरिक हो। दूसरी बात आयु संबंधी है, तो लोकसभा के लिए तो आप सब जानते ही हो, लोकसभा के लिए तो आयु होनी चाहिए कितनी, पच्चीस वर्ष। और राज्यसभा का अगर सदस्य बनना है, सांसद बनना है, तो ऐसी स्थिति में आयु कितनी, तीस वर्ष पूर्ण होनी चाहिए। और इसके अलावा अपन सब जानते ही हैं कि किसी लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। लाभ के पद के बारे में अपन आगे डिटेल से चर्चा करेंगे, पूरा अनुच्छेद है उसमें। अब आगे देखते हैं अनुच्छेद पिचासी। तो चौरासी के बाद में अगला अनुच्छेद पिचासी देखिए, इसमें क्या क्या प्रोविजन है। तीन शब्द लिखे हुए हैं लोकसभा के बारे में। पहला है सत्राहूत, दूसरा है सत्रावसान और तीसरा है विघटन। यानी कि इस अनुच्छेद में ये प्रोविजन किया गया है कि लोकसभा का सत्राहूत, सत्रावसान राष्ट्रपति करेगा और प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति लोकसभा को विघटित करेगा। ये प्रोविजन 85 है वो करता है। सत्राहूत का मतलब आप सब जानते हो, सत्र प्लस आहूत यानी सत्र बुलाना। आप सब जानते हो संसद के जो सत्र होते हैं, ग्रीष्मकालीन, शीतकालीन, मानसून, बजट वगैरह के जो सत्र होते हैं, उनको आहूत कौन करता है? भारत का राष्ट्रपति करता है। सत्र प्लस अवसान, सत्रावसान यानी सत्र की समाप्ति की घोषणा भी राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है।
और विघटन का मतलब होता है सत्र का नहीं, लोकसभा का विघटन। लोकसभा का विघटन भारत का राष्ट्रपति करता है, लेकिन वो अपनी मनमर्जी से नहीं कर सकता। इसके लिए प्रधानमंत्री सिफारिश करता है और प्रधानमंत्री की सिफारिश पर भारत का राष्ट्रपति लोकसभा को विघटित करता है। इस प्रकार अनुच्छेद पिचासी लोकसभा के सत्राहुत यानी संसद के सत्राहुत, सत्रावसान और लोकसभा के विघटन संबंधी बातें हैं वो करता है। देखो सत्राहुत और सत्रावसान तो पूरी संसद का ही होता है, लेकिन विघटन केवल किसका होता है? लोकसभा का होता है। आगे देखते हैं अगला अनुच्छेद। अगला अनुच्छेद है 86। अनुच्छेद छियासी में देखिए क्या प्रोविजन है। एक तो है अभिभाषण और एक है संदेश। तो अभिभाषण का अभिप्राय क्या है? देखो एक तो होता है भाषण और एक होता है अभिभाषण। भाषण में कोई भी व्यक्ति कुछ भी बोल सकता है जो उसके मन में आए, लेकिन अभिभाषण होता है वो लिखा हुआ होता है और उसमें वही बोला जाता है जो उसमें लिखित होता है। भारत का राष्ट्रपति है उसको अभिभाषण का अधिकार जो है वो 86 में दिया गया है और सदन को संदेश भेज सकता है। भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वह किसी मामले में दोनों सदनों में से किसी भी सदन को अपना संदेश भेज सकता है, क्योंकि संदेश भेजने की शक्ति का इस्तेमाल आज तक भारत के किसी भी राष्ट्रपति ने नहीं किया। लेकिन अभिभाषण जो है उसके बारे में आपको मैं बता दूं, इस पर एक क्वेश्चन आया हुआ है कि भारत का राष्ट्रपति है उसके अभिभाषण को कौन तैयार करता है, तो ये ध्यान रखिएगा केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा ये अभिभाषण तैयार किया जाता है। यानी मंत्रिमंडल है ना, वो तैयार करके राष्ट्रपति को देता है और राष्ट्रपति वही बात बोलता है जो उसके अंदर लिखी हुई होती है। तो अनुच्छेद छियासी राष्ट्रपति के अभिभाषण एवं सदन को संदेश भेजने संबंधी प्रोविजन करता है। इसके बाद में आगे बढ़िए, अनुच्छेद सत्तासी देखिए, 87 विशेष अभिभाषण। भारत के राष्ट्रपति को दोनों सदनों में विशेष अभिभाषण का भी अधिकार है। और संबोधन संबंधी बातें हैं वो भी हैं कि वो किसी सदन को संबोधित भी कर सकता है। ये संबोधन किस प्रकार से करता है, तो इसमें दो बात है। एक तो प्रतिवर्ष दोनों सदनों को, प्रतिवर्ष दोनों सदनों की जो प्रथम बैठक होती है ना, उसको संबोधित करता है। और दूसरा संबोधन कब करता है, नवनिर्वाचित नई नई जो लोक लोकसभा होती है ना, नवगठित लोकसभा की प्रथम बैठक जो होती है उसको भी संबोधित करता है। तो अनुच्छेद छियासी जहां अभिभाषण और सदन को संदेश भेजने संबंधी प्रोविजन करता है, ठीक उसी प्रकार अनुच्छेद सत्तासी राष्ट्रपति के विशेष अभिभाषण एवं सदन या संसद को संबोधन संबंधी प्रोविजन करता है। लेकिन संबोधन दो संदर्भ में है, प्रतिवर्ष दोनों सदनों की पहली बैठक और नवगठित लोकसभा की प्रथम बैठक। सत्तासी के बाद में अगला अनुच्छेद देखिए, अनुच्छेद अट्ठासी। हाँ जी, महान्यायवादी का संसदीय अधिकार। महान्यायवादी आप सब जानते हो, महान्यायवादी के लिए अंग्रेजी में शब्द आता है अटॉर्नी जनरल। अटॉर्नी जनरल आप सब जानते हो कि केंद्र सरकार का सबसे बड़ा विधिक सलाहकार और सबसे बड़ा न्यायिक सलाहकार है वो महान्यायवादी को माना जाता है। महान्यायवादी जो है उसके संदर्भ में अनुच्छेद अट्ठासी में ये प्रोविज़न किया गया है कि भारत का महान्यायवादी एक तो ये और एक कोई भी केंद्रीय मंत्री, लेकिन मंत्री कौन? वो मंत्री जो उस सदन का सदस्य नहीं है। इन दोनों के संदर्भ में सुनिएगा, भारत का महान्यायवादी संसद के किसी भी सदन के अंदर उपस्थित हो सकता है, कार्यवाही में भाग ले सकता है, बहस कर सकता है, लेकिन किसी प्रस्ताव और विधेयक पर मतदान नहीं कर सकता। ऐसी बात केंद्रीय मंत्री पर भी लागू होती है। यदि कोई मंत्री, जैसे मान लीजिए लोकसभा में किसी विधेयक पर चर्चा चल रही है, तो केंद्र सरकार का कोई मंत्री जो लोकसभा का सदस्य नहीं है, राज्यसभा का सदस्य है, और वो लोकसभा में जाना चाहे तो जा सकता है, लोकसभा में बैठ सकता है, लोकसभा की कार्यवाही में भाग ले सकता है, क्योंकि प्रश्नकाल शून्यकाल होते हैं ना, उस पर मंत्री जवाब देने के लिए उपस्थित होते हैं। तो केंद्र का वो मंत्री जो लोकसभा का सदस्य नहीं है लेकिन लोकसभा के अंदर उपस्थित हो सकता है, वहां पर कार्यवाही में भाग ले सकता है, बहस कर सकता है, लेकिन किसी प्रस्ताव पर अगर मतदान होता है तो ऐसा मंत्री वहां पर मतदान नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि वो मंत्री लोकसभा का सदस्य नहीं है। अगर राज्यसभा में अगर वो ऐसा होता है तो ऐसी कंडीशन दूसरी हो जाती है। तो यहाँ ध्यान रखिएगा, अटॉर्नी जनरल यानी महान्यायवादी और केंद्रीय मंत्री है, उन दोनों को ऐसा अधिकार है कि वो संसद के दोनों में से किसी भी सदन में उपस्थित हो सकते हैं, लेकिन मंत्री को सदस्य न होने की स्थिति में मताधिकार का अधिकार नहीं है और महान्यायवादी दोनों ही सदनों के अंदर मत, मतदान नहीं कर सकता। आगे देखिए, अट्ठासी के बाद में आगे बढ़ते हैं। अनुच्छेद अट्ठासी के बाद में नवासी, नब्बे, इक्यानवे और बानवे, जी हाँ, ये चारों अनुच्छेद हैं वो आपस में संबंधित हैं।
क्योंकि इन चारों का संबंध किससे है? सभापति और उपसभापति से है, यानी कि राज्यसभा के सभापति और उपसभापति से है। चारों में क्या बात बताई गई है कि सभापति और उपसभापति कैसे बनते हैं, कैसे इनका पद रिक्त होता है, कैसे त्यागपत्र देते हैं, अनुपस्थिति की स्थिति में क्या होता है और हटाने का संकल्प जब आता है तब क्या कंडीशन होती है। ये चार बातें 89 से लेकर 92 तक ये तो है राज्यसभा से संबंधित, और उसके बाद में 93, 94, 95 और 96 ये चारों अनुच्छेद आगे बढ़ेंगे, वो हैं लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के बारे में। तो पहले अपन राज्यसभा के इन दोनों पदों से संबंधित बातें हैं। वैसे तुलनात्मक अध्ययन में अपन ने पढ़ लिया था इनके बारे में, लेकिन अब जो अनुच्छेद वाइज बात है वो बताते हैं। तो देखो, सबसे पहले तो इन पदों के बारे में है कि सभापति कौन होगा और उपसभापति कौन होगा, इन दोनों का पद कैसे आता है, इन दोनों का निर्वाचन कैसे होता है या इनकी नियुक्ति कैसे होती है। तो सभापति आप सब जानते हो, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है। तो उपराष्ट्रपति है उसका चुनाव राज्यसभा के सदस्य नहीं करते हैं, क्योंकि उपराष्ट्रपति तो आप सब जानते हो कि संसद के सभी सदस्यों द्वारा निर्वाचित होता है, इसलिए <clears throat> उपराष्ट्रपति है वो राज्यसभा का क्या होता है? पदेन सभापति होता है। ये तो पदेन पद है, ठीक है, ऑटोमेटिक रेडीमेड मिलता है। अब बात आती है उपसभापति की, तो उपसभापति का पद कैसे होता है? राज्यसभा के सदस्य अपने में से ही किसी एक को उपसभापति निर्वाचित करते हैं। हाँ जी, निर्वाचन होता है, ध्यान रखना। तो सभापति तो होता है पदेन और उपसभापति होता है निर्वाचित, ठीक है। इसके बाद में अपना बात आते हैं नब्बे पर, पदरिक्ति प्रावधान और त्यागपत्र, यानी कि राज्यसभा के सभापति या उपसभापति का पद रिक्त कैसे हो सकता है? तो कौन कौन सी, या तो उसकी मृत्यु हो जाए, या त्यागपत्र दे दे, या उसकी सदस्यता समाप्त हो जाए। अगर सदन की सदस्यता के रूप में, जैसे उपराष्ट्रपति जो है वो तो पदेन होता है, इसलिए क्योंकि अपन सब जानते हैं कि भाई राज्यसभा का सभापति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, इसलिए ये बात जो है ना सदस्यता समाप्ति वाली, ये सभापति पर तो लागू नहीं होती है, लेकिन किस पर होती है? उपसभापति। यानी उपसभापति मान लीजिए राज्यसभा का मेंबर नहीं रहता है तो ऐसी कंडीशन में वो उपसभापति भी नहीं रह सकता। तो इस प्रकार से देखो, मृत्यु होने पर, त्यागपत्र देने पर और सदस्यता समाप्त होने पर ऐसी कंडीशन अगर होती है ना तो पद रिक्त हो सकता है। अब बात आती है त्यागपत्र, तो ये त्यागपत्र किसको देते हैं? तो त्यागपत्र मैं आपको बता दूं कि सभापति तो अपना त्यागपत्र किसको देगा? सभापति कौन है? उपराष्ट्रपति। और उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र आप सब जानते हो किसको देता है? राष्ट्रपति को देता है।
लोकसभा में तो क्या होता है कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष एक दूसरे को देते हैं, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। यानी कि सभापति तो किसको देगा? राष्ट्रपति को, और उपसभापति किसको देगा? सभापति को देगा। तो ये त्यागपत्र सौंपने संबंधी प्रोविजन कौन से अनुच्छेद में है? नब्बे में, पदरिक्ति और त्यागपत्र संबंधी प्रोविजन। अब आगे बढ़िएगा, अनुपस्थिति। अगर मान लीजिए राज्यसभा की कार्यवाही में सभापति उपस्थित रहता है, सभापति की अनुपस्थिति में तो उपसभापति, ध्यान रखिएगा, उपसभापति सभापतित्व करेगा, और उपसभापति की अनुपस्थिति यानी दोनों ही अनुपस्थित होते हैं तो ऐसी कंडीशन में राष्ट्रपति द्वारा नामित व्यक्ति है उसको पीठासीन बनाया जाता है। क्योंकि कई बार ऐसी कंडीशन हो जाती है कि उस दिन सभापति भी नहीं आए और उपसभापति भी नहीं आए, तो राष्ट्रपति है एक पैनल तैयार रखता है चार पांच लोगों का, उनमें से ही किसी एक को क्या किया जाता है, नामित किया जाता है, और उस दिन सदन का पीठासीन वही होता है। इसके बाद में अनुच्छेद बानवे में आई है। बानवे में है हटाने का संकल्प। तो यहाँ ध्यान रखने योग्य बात यह है कि जब राज्यसभा में सभापति या उपसभापति के खिलाफ हटाने संबंधी प्रस्ताव लाया गया हो तो ये दोनों व्यक्ति है ना, इनमें से किसी भी एक पर आ रहा है, तो ऐसी कंडीशन में वो व्यक्ति सदन में उपस्थित हो सकता है, कार्यवाही में भाग ले सकता है, बहस कर सकता है, लेकिन वह न तो उस दिन पीठासीन हो सकता है और न ही उस प्रस्ताव पर मतदान कर सकता है। यानी पीठासीन भी नहीं होगा और मतदान भी नहीं करेगा, लेकिन अपना पक्ष रखने के लिए उपस्थित हो सकता है। तो इस प्रकार से नवासी, नब्बे, इक्यानवे और बानवे इन चारों अनुच्छेदों का संबंध आप क्रमबद्ध ढंग से इनको याद रख सकते हैं, लगातार याद रह जाएंगे कि पहले तो इनका निर्वाचन कैसे होता है, फिर इनका पद खाली कैसे होता है, फिर ये एब्सेंट होते हैं तो क्या प्रोविजन है, और उसके बाद में इनको हटाया कैसे जाता है। तो मैंने आपको बता दिया है कि अगर इनको हटाने संबंधी प्रोविजन सदन में आ रहा है, प्रस्ताव आ रहा है, तो ऐसी स्थिति में ये सदन में आ तो सकते हैं, बोल भी सकते हैं, लेकिन एक तो प्रस्ताव पर मतदान नहीं कर सकते, और दूसरी बात है कि ऐसी स्थिति में इनको उस दिन पीठासीन नहीं बनाया जाएगा, क्योंकि इनके ऊपर आरोप है, ऐसी स्थिति में पीठासीन नहीं बनाया जा सकता। तो ये आपने चार अनुच्छेद पढ़ लिए, ऐसे के ऐसे चारों अनुच्छेद अपन अगली बात पढ़ते हैं। देखिए मैंने आपको बताया था कि जैसे ये चार है ना, वैसे के वैसे ये चारों अनुच्छेद हैं, वही बातें हैं, बस फर्क इतना ही है इन चारों में कि वो तो सभापति और उपसभापति की बात थी, और अब यहाँ पर किसकी हो रही है, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की हो रही है, यानी लोकसभा का स्पीकर और डिप्टी स्पीकर। तो पहली बात देखो तिरानवे में ये पद कैसा है, लोकसभा का अध्यक्ष आप सब जानते हो निर्वाचित होता है, लोकसभा के सदस्य अपने में से ही एक को क्या चुनते हैं? अध्यक्ष। जैसे वर्तमान में ओम बिरला हैं, उनको किसने चुना? लोकसभा के सभी सदस्यों ने। उपाध्यक्ष, उपाध्यक्ष भी क्या होता है? निर्वाचित होता है। लेकिन आपको पता होगा सत्रहवीं लोकसभा में अभी तक उपाध्यक्ष का निर्वाचन नहीं हो पाया है। ठीक है, दोनों ही निर्वाचित होते हैं, सदस्य अपने में से ही तो अध्यक्ष को चुनते हैं और अपने में से ही उपाध्यक्ष को चुनते हैं, दोनों का निर्वाचन होता है। जबकि एक बात मैंने आपको बताई थी कि प्रोटेम स्पीकर होता है वो अलग होता है। प्रोटेम स्पीकर है वो नियुक्त होता है किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। चलिए <clears throat> पद रिक्ति प्रावधान, तो वही बात है कि लोकसभा का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष है उसका पद कैसे कैसे खाली हो सकता है? तो एक तो उसकी मृत्यु हो जाए तब हो जाता है, एक वो अगर त्यागपत्र दे दे तब हो जाता है, या फिर उसकी सदस्यता समाप्त हो जाए, मान लीजिए मेंबरशिप खत्म हो जाए, या फिर किसी प्रकार की अयोग्यता पैदा हो जाए, तो ऐसी स्थिति में उसका पद रिक्त होगा। अब पद रिक्त हो जाएगा तो ये तो एक कंडीशन हो गई। अब बात त्यागपत्र की आती है कि साहब अध्यक्ष और उपाध्यक्ष रिजाइन किसको देंगे, तो सीधी सीधी बात बता देता हूं, अध्यक्ष अपना त्यागपत्र उपाध्यक्ष को देता है और उपाध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसको देता है? अध्यक्ष को। तो इस प्रकार से एक दूसरे को अपना त्यागपत्र सौंपते हैं। इसके बाद में आइए अनुपस्थिति। अनुच्छेद पचानवे प्रोविजन करता है कि लोकसभा अध्यक्ष यानी स्पीकर जो है वो अगर एब्सेंट है तो ऐसी कंडीशन में पीठासीन के रूप में भूमिका कौन निभाएगा? जो उपाध्यक्ष है या डिप्टी स्पीकर है उसको ये भूमिका निभानी पड़ेगी। अब बात आती है कि साहब मान लीजिए कि ऐसी कंडीशन हो जाए कि न तो अध्यक्ष है न उपाध्यक्ष है, दोनों ही एब्सेंट हो, तो इसमें वही कंडीशन है जो मैंने आपको राज्यसभा में बताई थी। ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति द्वारा नामित व्यक्ति है उसको पीठासीन बनाया जाता है। और अंतिम बात वही है जो आपने राज्यसभा में पढ़ी थी, लोकसभा पर भी लागू है, हटाने का संकल्प। अगर स्पीकर के खिलाफ और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ अगर कोई प्रस्ताव आता है जिसमें उनको हटाए जाने का प्रोविज़न हो या अनुशंसा हो, तो ऐसे प्रस्ताव का सामना करने के लिए अध्यक्ष और उपाध्यक्ष हैं वो सदन में उपस्थित हो सकते हैं। जैसे अध्यक्ष के खिलाफ आए तो अध्यक्ष आ सकता है, उस दिन अध्यक्ष पीठासीन नहीं होगा, लेकिन न मतदान करेगा, सामने बैठ जाएगा, मेंबर है उनके सामने बराबर में। उपाध्यक्ष है वो तो पीठासीन होगा उस दिन। और <clears throat> मतदान की बात आती है तो मतदान भी नहीं करेगा और पीठासीन भी नहीं होगा, बहस कर सकता है, अपना पक्ष रख सकता है, कार्रवाई में भाग ले सकता है, ऐसा अधिकार उसको होता है। तो इस प्रकार से आप सब जानते भी होंगे कि जीवी मावलंकर जो पहले स्पीकर थे ना, उनको अविश्वास प्रस्ताव या जो हटाने का प्रस्ताव है उसके द्वारा ही पद से हटाया गया था। तो ऐसा प्रस्ताव है, मैं आपको बता दूं कि स्पीकर को हटाने के लिए एक बट्टा दस सदस्य अगर मांग करते हैं तो प्रस्ताव ला सकते हैं, और प्रस्ताव अगर साधारण बहुमत से पारित हो जाए, यानी आधे से एक सदस्य ज़्यादा साधारण बहुमत से पारित हो जाए, तो इस प्रकार स्पीकर का पद है वो रिक्त हो जाता है। तो इस प्रकार आपने देखो जो आठ अनुच्छेद पढ़े हैं ना, चार चार के जोड़ों में, पहले चार तो थे किसके बारे में, राज्यसभा के सभापति और उपसभापति के बारे में, और ये अगले हैं, ये हैं अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, यानी लोकसभा स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के बारे में। बात की बात देखो इन चारों में उन चारों में एक ही थी, बस क्रम ध्यान रखना है, आठ अनुच्छेद आराम से याद हो जाते हैं यहाँ पर। अब आगे बढ़ते हैं। <clears throat> सत्तानवे है वेतन भत्तों का प्रोविजन। तो आप इसमें देखिए वेतन भत्तों का प्रोविजन जो है वो आप सब जानते ही हो कि इनके वेतन भत्ते हैं वो बाकायदा संसद द्वारा समय समय पर निश्चित किए जाते हैं। वैसे आपको बता दें कि लोकसभा अध्यक्ष जो है, स्पीकर है, लोकसभा अध्यक्ष एवं राज्यसभा के जो सभापति हैं, इन दोनों का वेतन वर्तमान में चार लाख रुपए प्रति माह है। चार लाख रुपए प्रति माह इनको मिलते हैं, बाकी भत्ते हैं वो अलग से दिए जाते हैं। सांसदों के वेतन संबंधी प्रोविजन है वो भी अपन पढ़ते हैं, वो भी यहाँ ही किए गए हैं। तो सांसदों के वेतन के लिए आप सब जानते ही हो कि सांसदों का वेतन है वो पचास हज़ार रुपये है, जिसे अभी बढ़ाकर एक लाख रुपये प्रस्तावित करने का विचार चल रहा है। और <clears throat> इसके अलावा देखिए अगला अनुच्छेद देखिए, अनुच्छेद अट्ठानवे, नाइन्टी एट जो है उसमें संसद सचिवालय के बारे में प्रोविजन है। तो इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था कि देश दीपक वर्मा वर्तमान में लोकसभा में और स्नेहलता श्रीवास्तव जो है वो राज्यसभा में वर्तमान में क्या है, सचिव है। यानी लोकसभा का महासचिव तो है देश दीपक वर्मा और राज्यसभा में महासचिव वह है स्नेहलता श्रीवास्तव। आपको बता दें कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों का अलग-अलग सचिवालय है। ये सचिवालय क्या करता है तो आप सब जानते हो, विभिन्न विधेयकों के संदर्भ में या विभिन्न प्रकार की संसदीय कार्यवाही के संदर्भ में प्रश्न पूछने वगैरह हैं, ये सारे काम हैं इन सचिवालयों के द्वारा ही संपन्न किए जाते हैं। अगर आपको प्रश्न काल, शून्य काल वगैरह होते हैं, उनमें विभिन्न प्रकार के प्रश्न तारांकित, अतारांकित या अल्प सूचना पूछने होते हैं तो वो सचिव और सचिवालय के माध्यम से ही पूछे जाते हैं। तो 98 जो है वो संसद के सचिवालय का प्रोविजन करता है। लोकसभा और राज्यसभा दोनों के अलग-अलग सचिवालय हैं। और अब आगे बढ़ते हैं, अगला देखिए अनुच्छेद निन्यानवे, सांसदों को शपथ दिलाने का प्रारूप। जी, अनुच्छेद निन्यानवे में जो सांसदों को शपथ दिलाई जाती है उसका प्रारूप है कि सांसदों को शपथ आप सब जानते हो भारत के राष्ट्रपति की तरफ से सामान्यतः प्रोटेम स्पीकर है उसके द्वारा दिलाई जाती है।
इसके अंदर, इस शपथ के अंदर जो पूरा प्रोविज़न है कि मैं इस लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से निर्वाचित हुआ हूँ, तो वो अपनी संविधान के प्रति निष्ठा वगैरह है उसके संदर्भ में एक शपथ ग्रहण करता है। तो सांसदों की शपथ का अगर प्रारूप पूछे तो आपको अनुच्छेद निन्यानवे करना है। बाकी आप राष्ट्रपति है या उपराष्ट्रपति है, ये इनकी शपथ या सुप्रीम कोर्ट के जज वगैरह हैं, इनकी शपथ संबंधी प्रोविज़न है, वो सारे के सारे आप सब जानते हो। अनुसूचियों में है। अनुसूची दो जो है उसमें तो वेतन भत्ते हैं और अनुसूची तीन जो है उसके अंदर आप सब जानते ही हो विभिन्न संवैधानिक पदों को धारण करने वाले व्यक्तियों की शपथ संबंधी प्रारूप है वो वहाँ पर दिए गए हैं। लेकिन आपको बता दें कि सांसदों की शपथ का प्रारूप है वो अनुसूची तीन में नहीं होकर कहाँ पर है, यहाँ अनुच्छेद निन्यानवे के अंदर किया गया। तो इस प्रकार से आज के वीडियो में हमने अनुच्छेद निन्यानवे तक पढ़ लिए हैं और अब आगे से जो अनुच्छेद हैं सौ है और सौ से लेकर 123 तक जो महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं वो नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। आज की क्लास को हम यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।